ऑलराइट गाइस, तो आ गया हूँ वापस नई वीडियो लेके। इस बार है Wireless Charger के ऊपर। देखो ये है मेरे पास चार्जर, इसकी अनबॉक्सिंग काफ़ी स्ट्रेट फॉरवर्ड। डब्बा खोलो, डब्बे में से ये निकालो, इसके साथ एक टाइप सी की केबल दे रखी है, अडेप्टर नहीं दिया है तो अडेप्टर तो अपना यूज़ करना पड़ेगा। टाइप सी की केबल, अडेप्टर, थोड़ी बहुत उसमें पन्नियाँ चढ़ी थी वो मैं पहले ही उतार चुका हूँ। एंड थोड़े बहुत जो मैनुअल्स होती है, पेपर वर्क होता है जिसको हम इग्नोर कर देंगे कम्प्लीटली, वो था। तो अनबॉक्सिंग स्ट्रेट फॉरवर्ड थी। आ जाते हैं सीधा प्रोडक्ट पे, नो टाइम वेस्ट। सबसे पहले इसकी प्राइस की बात कर लेते हैं। As always Best Buy links in description. Price है इसका हज़ार रुपये फ्लैट। मैंने हज़ार रुपये में लिया है। ये आपको लेते वक्त बारह सौ का भी मिल सकता है, आठ सौ का भी मिल सकता है। एक साल बाद लोगे तो इसका नया मॉडल भी आ सकता है, नया मॉडल आएगा वो भी लिंक में मिल जाएगा। तो ये हज़ार का लिया है एंड हज़ार रुपये में देखो बड़े सारे Wireless Charger थे अमेज़न पे जो ची सर्टिफाइड थे। ची सर्टिफाइड क्या होता है हम आगे बात करेंगे इसके बारे में। तो हज़ार रुपये मेरे को बड़े सारे चार्जर्स मिले, लेकिन मैंने ये वाला लिया। ये वाला क्यों लिया मैं आपको बताता हूँ। मेरे को इसका डिज़ाइन बहुत अच्छा लगा। एज यू कैन सी एकदम ब्लू कलर है, ब्लू मेरा फेवरेट है, मेरा फ़ोन भी ब्लू कलर का है, मेरा Wireless Charger भी ब्लू कलर का है, मेरी हुडी भी आई होपफुली ब्लू है, थोड़ा कलर ब्लाइंड हूँ। तो ब्लू कलर काफ़ी स्मूथ है इसके, कोई अलग से एजेस नहीं आ रहे, कोई अलग से रबर बैंड नहीं है। मैंने raegr के और डिज़ाइन देखे थे, वो मेरे को खास पसंद नहीं है। ये काफ़ी मिनिमलिस्ट था एंड काफ़ी अच्छा लग रहा था मेरे को अपनी टेबल पर रख के एंड छुप रहा था। Wireless Charger आप चाहोगे छुप जाए आपके डिज़ाइन में, जिससे अलग से स्टैंड आउट ना करे एंड ईजिली एक इंटीग्रेशन हो जाए उसका। तो मेरे को ये डिज़ाइन बहुत अच्छा लगा, स्लिम एंड स्लीक। तो डिज़ाइन वाइज ए प्लस। अगर आपको कोई और लेना है तो अठारह सौ रुपये के भी आते हैं, ढाई हज़ार रुपये के भी आते हैं, जिनमें थोड़ा सा स्टैंड बना हुआ है, उसमें स्टैंड पे अपना फ़ोन रख सकते हो एंड उसको फ़ोन को वैसे यूज़ कर सकते हो, लिटा के वापस रख सकते हो। तो स्पाइजन के आते हैं आई गेस, तो वो मेरे यूज़ के लिए था नहीं। अगर आप डेस्क पे बैठ के बहुत टाइम तक यूज़ करते हो तब आपको फ़ोन इस पोजीशन में रखना है, तो वो स्टैंड वाले आपके लिए अच्छे है, तो आप तब वो वाला ले सकते हैं। अब इसके बारे में बात करना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं बोलूँगा अगर आपको इसकी प्लेसमेंट करनी है तो ये नहीं कि आप उसको सीधा रख दोगे। अगर आप न्यू हो Wireless Charger के लिए, इसको यूँ रख दोगे एंड फोन रखोगे इस पर एंड चार्जिंग स्टार्ट। आपको इसको केबल से कनेक्ट करके रखना पड़ेगा। तो ये कम्प्लीटली देखो वायरलेस तो नहीं है, अभी भी वायर इंक्लूडेड है, तो आपको इसको टाइप सी अडेप्टर से कनेक्ट करना पड़ेगा। ये आपके ऊपर है आप कितने अच्छे से वो वायर को छुपा सकते हो। देखो मेरा वायर मैनेजमेंट तो बहुत ही पुअर है, तो मेरे पे तो मत जाना, मैंने तो कोशिश करी लेकिन नहीं छुपा। तो अगर आप वायर छुपा के इसको नीचे से वायर निकाल के इसको ऐसे यूँ ऊपर रख सकते हो, परफेक्ट है, एकदम सटली बैठ जाएगा एंड वायर्स आपको कम दिखेगी, ठीक है। तो प्लेसमेंट के लिए अभी भी आपको टाइप सी और एंड अडाप्टर की जरूरत पड़ेगी, तो These things are there. देखो भाई, स्पीड की बात करनी है तो मैं इसके डब्बे को रेफर करूंगा एंड iPhone की स्पीड्स के लिए मैं टेस्ट कर सकता हूँ क्योंकि मैंने पर्सनली यूज़ किया है। That's the that's why कि मैं एक रिव्यू बना रहा हूँ। तो iPhone की स्पीड देखो 7.5 वॉट्स पे चार्ज करेगा ये। जो मेरा पावर Charger आता है टाइप सी वाला iPhone का, that is around 18 watts का Charger एंड वो आधे घंटे में 50% चार्ज कर देता है। बट उसके सामने काफ़ी स्लो है। आपको अगर 0 टू 100 जाना है तो 3 घंटे भी लग सकते हैं एंड 0 टू 50 जाने में अराउंड एक सवा घंटा लगेगा आपको। देखो स्लो तो है, अभी आपके कन्वेंशनल Chargers को, फास्ट Chargers को ये qi Chargers रिप्लेस नहीं कर सकते। तो Wireless Chargers आपके लिए वहां पे थोड़े से स्लो पड़ जाते हैं। अगर आपको बाकी फोन्स के बारे में देखना है, iPhone के लिए मैं कहूँगा सबसे स्लोएस्ट है। अगर कोई और ची एनेबल्ड डिवाइस होएगा, अगर लोअर रेंज वाले मोबाइल्स हैं तो उनको 5 वॉट्स पे चार्ज करेगा। एल जी और सैमसंग के फोन्स होंगे या आपके जो वन प्लस के लेटेस्ट फोन्स आ रहे हैं उनको ये 10 वॉट्स पे चार्ज करेगा। बट देखो बैटरी साइज आजकल इतने बड़े बड़े हो रहे हैं ना, जैसे सैमसंग अल्ट्रा में तो अराउंड पाँच हज़ार एम एच की बैटरीज आ रही है आजकल, fifty five hundred, five thousand. तो देखो <laughs> उनको चार्ज करने में थोड़ा टाइम तो लगेगा। बट मैं कहूँगा ये Wireless Chargers अभी आपके कन्वेंशनल Chargers, फास्ट Chargers को रिप्लेस नहीं कर सकते, उनको सप्लीमेंट कर सकते हैं। सप्लीमेंट किस तरीके से? देखो यार, आप बेड पे बैठे हो, जैसे मैं तो कैजुअली मूवीज देख रहा हूँ बेड पे बैठ के। अब मेरा मन नहीं है कि मैंने फ़ोन पे एक मैसेज आया, मैसेज का रिप्लाई किया एंड वापस रख दिया। एंड मैं पर्सनली बहुत अवॉइड करता हूँ कि चार्जिंग भी लगे फ़ोन को कभी यूज़ नहीं करना, क्योंकि आपकी बैटरी के लिए हार्मफुल होता है वो। तो मैं बार बार चार्जिंग से निकालता हूँ, मैसेज का रिप्लाई करता हूँ, 2-3 मैसेज और देखता हूँ, फिर वापस चार्जिंग में लगाता हूँ। तो मूवी देखते देखते वो बहुत ब्रेकेज आ जाती है। तो उस टाइम के लिए मेरे को सबसे बेस्ट यूज़ लगता है। मैंने बस फ़ोन उठाया, यूज़ किया एंड वापस अपने Charger पे, Wireless Charger पैड पे यूँ रख दिया। तो उस केस में एकदम स्मूथ होता है एंड मूवी मेरी 2.5-3 घंटे चलती है, आराम से बैठ के फ़ोन में फुल चार्ज हो ही जाता है। तो उन केसेस में आपके लिए एकदम परफेक्ट है। या फिर आप अपने डेस्क पे वर्क फ्रॉम होम कर रहे हो, लगे हो लगे हो लगे हुए हो एंड आपकी डेस्क पे बार बार फ़ोन पे कॉल्स आती है, मैसेज आते हैं एंड आपको उनको अटेंड करना होता है, लेकिन बाकी टाइम आपका फ़ोन आइडल पर रहता है। तो अपने डेस्क पे लगा सकते हो Wireless Charger एंड उधर आपने फ़ोन रखा, फ़ोन चार्ज हो रहा है एंड कॉल्स वगैरह आई तो आपने उठा के बात कर ली। तो ये सेफ भी लगता है मेरे को, क्योंकि देखो चार्जिंग लगा के ना कॉल पे बात करनी भी नहीं चाहिए, वो भी हार्मफुल होता है। उन वेज में थोड़ी जस्टिफाइड है इनकी चार्जिंग स्पीड, बट अगर ये पावर चार्जिंग करे, स्पीड चार्जिंग करे, फिर तो ब्रो ये बेस्ट चीज़ है दुनिया की। लेकिन अभी उस लेवल पे वायरलेस चार्जिंग पहुंची नहीं है, but hopefully next 5 years में उस लेवल तक पहुंच जाएगी। अभी तो कंप्लीट वायरलेस चार्जिंग की भी इनोवेशंस आ रही है। तो गाइस हमने चार्जिंग स्पीड की तो बात कर ली, अब ये सर्टिफाइड बाय ची क्या होता है? एंड ये आपने देखा होगा, एप्पल का आप कभी भी अडाप्टर लेते हो या फिर केबल लेते हो उनमें ना एप्पल सर्टिफाइड लिखा होना बहुत ज़रूरी होता है। क्यों? देखो एप्पल की सारी जो टेक्नोलॉजी होती है ना प्रोप्राइटरी होती है, मतलब एप्पल की अपनी होती है एंड पेटेंटेड होती है। तो एप्पल बोलता है कि भाई तुम मुझे कॉपी नहीं कर सकते, अगर कॉपी करना ही है तो मुझसे सर्टिफिकेशन लेनी पड़ेगी, तभी तुम मेरा प्रोडक्ट्स निकालो। तो एप्पल सर्टिफाइड अगर आपका अडेप्टर नहीं है तो देखो लोचा होएगा, आपके फ़ोन में वो हर बार बोलेगा कि आप ट्रस्ट करते हो इस अडेप्टर को या नहीं करते हो, तो वो सब इशू रहता है। मैंने पर्सनली भी सस्ते वाले अडेप्टर यूज़ करने की कोशिश करी आईफोन्स पे एंड वो बैटरी की कर देता है। तो उन चार्जेस को हमेशा अवॉइड करना चाहिए, एप्पल सर्टिफाइड चीज़ें ही खरीदनी चाहिए हमेशा। अगर एप्पल ले रहे हो तो खर्चा करना पड़ता है। एंड अगर आप कोई और एंड्रॉइड में साइड में जाते हो तो उधर इतना इशू नहीं आता इस चीज़ का। ये वाला जो Wireless Charger है हमारा, ये है ची सर्टिफाइड। अब मैंने एप्पल के फाइन प्रिंट्स पढ़े, उन्होंने बोला हमें कोई दिक्कत नहीं, अगर आपका Wireless Charger ची सर्टिफाइड है, दैट इज क्यू आई, पता नहीं ची क्यों बोलते हैं, प्रोनाउंसिएशन है, ची सर्टिफाइड है तो हमें कोई दिक्कत नहीं, आप मस्त चार्ज करो उससे, आपके फ़ोन को भी कोई हार्म नहीं होएगा। तो बस ची सर्टिफाइड होना चाहिए। आप कोई भी Wireless Charger लो, मैं ये नहीं कहूँगा ये वाला लो, मुझे कोई दिक्कत नहीं है, कोई सा भी ले लो आप, उसको ची सर्टिफिकेशन जरूर देखना। उसमें अगर ची सर्टिफाइड है तो वो कम्प्लीटली ओके है, आपके एंड्रॉइड भी एप्पल भी दोनों फुल पावर चार्ज कर देंगे। एक ग्लोबल स्टैंडर्ड है वायरलेस चार्जिंग का, तो उन्हीं ने सर्टिफाई कर रखा है, उस ग्लोबल स्टैंडर्ड्स के तहत ये सारे चार्जेस बनते हैं। तो गाइस मेरा चैनल एक्सक्लूसिव स्मेल टेस्ट भी करके देख लेते हैं। कोई स्मेल नहीं है, मैं इसको एक हफ्ते से यूज़ कर रहा हूँ। जब आया था तब थोड़ी नई वाली स्मेल थी, अब कोई स्मेल नहीं है। स्मेल से क्या पता चलता है हम इनकी क्वालिटी के बारे में। अगर ये अभी भी स्मेल कर रहे हो, इनमें प्लास्टिक की सी स्मेल आ रही हो, फिर कुछ भी जलने की स्मेल आ रही हो, अब तक आनी स्टार्ट हो चुकी होती, कोई स्मेल नहीं है। तो मतलब इसकी क्वालिटी भी अच्छी है। एंड आई डोंट नो बाकी चार्जेस कैसे है, बट मेरे को तो ये ठीक लग रहा है। एंड मैं इसको अराउंड एक हफ्ते से यूज़ कर रहा हूँ एंड मेरा फ़ोन अच्छे से चार्ज कर रहा है। ऑल्दो पर्सनली मैं कहूँगा कि मैं इसको रात को सबसे ज़्यादा यूज़ करता हूँ। जब रात को यूजली मैं अपना यूट्यूब बिंज मार रहा होता हूँ या नेटफ्लिक्स बिंज मार रहा होता हूँ, तब मैं अपना फ़ोन साइड में रखता हूँ। बाकी तो मैं मोस्टली अगर काम पे जाना है या फिर कहीं खेलने या जिम जाना है तो मैं कोशिश करता हूँ कि अपना पावर Charger यूज़ करूँ, क्योंकि तब मेरे को थोड़े टाइम में जल्दी बैटरी चाहिए होती है, तब मैं पावर Charger यूज़ करता हूँ। रात में सबसे बेस्ट रहता है कि सोते वक्त आपको नींद आ रही है, मस्त स्क्रॉल कर रहे हो, एकदम से नींद आ रही है, टपकने वाले हो, तो फिर टपकते टपकते इस चार्जर पर रख दो, ठीक है, हो जाएगा। अब लास्टली मैं बात करना चाहूँगा कि इस पर आपको फ़ोन कैसे प्लेस करना पड़ता है कि ये ढंग से चार्ज हो जाए। देखो आप टेढ़ा मेढ़ा रखोगे चार्ज नहीं होएगा, आपको अलाइन करके बीच में रखना पड़ेगा। अब उसमें लेकिन एक बेनिफिट है, थोड़ी सी मैग्नेट्स का रोल आ जाता है, ये आपका हल्का सा ऑटो अलाइन हो जाता है एंड ऑटो अलाइन होने से अपने आप थोड़ा बीच में आ जाता है। मोस्टली मेरे, मैंने जो अपनी पर्सनली देखा, स्टार्टिंग के एक दो दिन मेरे को थोड़ी दिक्कत हुई, थोड़ा साइड वाइड में रखा था, बट मेरा अपने आप हाथ बैठ गया। फिर मैं दस में से नौ बाई तो एकदम एग्जैक्टली रख लेता था। एंड आपका थोड़ी आदत बनाना है कि जब भी रखो ना, एक बार फ़ोन में देख लेंगे लाइट जल रही है एंड चार्जिंग का लिखा आ रहा है नहीं, क्योंकि मेरे को थोड़ा सा इश्यू हुआ था कि मैं रख के भूल गया था, फिर मैंने देखा था चार्ज ही नहीं हो रहा, थोड़ा टेढ़ा मेढ़ा रखा हुआ था।
तो थोड़ा बीच में हमें सेंटर सेंट्रली अलाइन करके रखना पड़ता है। ये था Wireless Charger के ऊपर। मैंने सिर्फ इस प्रोडक्ट के बारे में बात नहीं करी, मैंने इन जनरल Wireless Charger के बारे में बात करी है। एंड वही मैं अपने रिव्यूज़ में कोशिश भी करता हूँ एक अच्छी इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करने का, एंड जिससे, जिससे आप एक अच्छा डिसीजन ले पाओ बाइंग का। तो अगर आपको ये रिव्यू अच्छा लगा हो तो सब्सक्राइब करना, बुरा लगा हो तो नीचे कमेंट करके बताना यार क्यों बुरा लग रहा है, तो मैं भी इंप्रूव कर लूँगा खुद को। और कोई रिव्यू चाहिए हो तो मुझे बताना किस चीज़ का रिव्यू चाहिए, वो भी करने की कोशिश करूँगा। And do hit the like button and I will see you in the next one guys. Bye bye, take care.